नौकरी तो 2014 के बाद हमें तो नौकरी पे कोई उम्मीद रही नहीं।
हुकूमत किसकी बनती हुई नजर आ रही?
नौकरी की वजह से बहुत लोगों ने सुसाइड किया है क्योंकि पढ़ लिख के बेकार पड़े।
ओहो। तो आपको इंजीनियर रशीद में और अब्दुल्ला साहब में दोनों में चुनना पड़ेगा तो किसको आप बेहतर मानेंगे? आपको क्या लगता है 2014 के बाद आतंकवाद खत्म हुआ या बढ़ा? jammu kashmir का पूर्ण राज का दर्जा ख़त्म कर दिया गया, उसको लेके क्या पीड़ा है आप लोगों को?
हमारा दर्जा वो ख़त्म नहीं किया, वो हमें मार डाला गया सीधा।
ये तारिक भाई हैं और ये नुमान के दोस्त हैं। दोस्त हैं ना आप नुमान के?
हाँ, मैं दोस्त हूँ नुमान का।
अच्छा, तारिक नाम है ना आपका?
मेरा नाम तारिक।
अच्छा, तारिक भाई कब से सीखा आपने शिकार चलाना?
मैं तो ये 2022 से चला रहा हूँ।
अच्छा
2022 से मैं शिकारा चला रहा हूँ।
अच्छा, आपने ग्रेजुएशन किया है?
ग्रेजुएशन किया है।
ओके, तो कहीं नौकरी वोकरी की तलाश नहीं की आपने?
नौकरी तो 2014 के बाद हमें तो नौकरी पे कोई उम्मीद रही नहीं। 2014 के बाद हमें कोई ऐसा कोई मौका नहीं मिला कि हमें कहीं से जॉब मिलेगी। कहीं से भी हमें ऐसी जगह नहीं देखी जहाँ से हमें ये उम्मीद लगती हो कि हमें नौकरी मिल सके।
क्यों ऐसा क्यों 2014 में जब
2014 के बाद तो काफ़ी टाइम हो गया, 10 साल हो गया आज तक, बहुत कम नौकरियाँ आई, बहुत ही कम।
हम्म
जैसे कि पहले थे हमें तो ट्वेल्थ पास करना हमारे लिए एक मुकद्दर की बात होती थी। हम ट्वेल्थ पास करते थे तो हमें जॉब मिल ही जाती थी।
हम्म
किसी न किसी फोर्थ क्लास लगते थे, किसी जगह टीचर कहीं ना कहीं आर्टिकल लगते, लेकिन कहीं ना कहीं जॉब मिल जाती थी।
हम्म
लेकिन 2014 के बाद हम ग्रेजुएट हैं, कई हमारे ऐसे भाई हैं, दोस्त हैं जो ग्रेजुएट करके, लेकिन उनको वो जॉब का कोई ज़रिया नहीं लग रहा है। तो अब वो इस वजह से, अभी आपने मेरे भाई से पूछा था कि ड्रग्स में वो मुलव्विस हैं। जब बंदे को एक पंद्रह साल से सोलह साल से वो अपना करियर बनाने की सोच रहा है, तो पंद्रह साल वो गुजार लेता है कि यही सोच के मैं पढ़ता हूँ लिखता हूँ तो बाद में मुझे अच्छी जॉब मिल जाएगी, मेरी ज़िंदगी बन जाएगी। तो पंद्रह साल वो अपना वेस्ट करके भी उसके बाद भी वो घर में पड़ा है, कहीं से उसको जॉब नहीं मिल रही, कोई से उससे कोई ज़रिया नहीं मिल रहा। तो वो तो ज़रूरी से आपको तो मालूम ही है सर, जब बंदा बेकार हो जाए तो घर वालों की बातें भी सुननी पड़ती है, बाहर वालों की लोगों की तो सुननी है, तो घर वालों की भी सुननी है। हमने आप पे खर्चा किया, इतना किया, तो अभी आपको उस, उसका कोई फ़ायदा नहीं मिल रहा हमें। तो उस वजह से ड्रग्स में मुलव्विस होते हैं, क्योंकि
ये बड़ी संख्या बढ़ गई क्योंकि नौकरी नहीं मिली।
नौकरी नहीं मिली। नौकरी की वजह से बहुत लोगों ने सुसाइड किया है, क्योंकि पढ़ लिख के बेकार पड़े, डिग्रियां ले लेके, लेकिन उनका डिग्रियों का कोई फ़ायदा नहीं आया है।
ओहो।
तो अब वो लगता है लोगों को कि हमारा पढ़ना भी बेकार है, हमारा इस तरह की स्टडी करने का कोई फ़ायदा ही नहीं है। जैसे हम पहले स्टडी करते शौक़ से, हमें कुछ पढ़ लिख के हम कुछ बन जाएंगे, लेकिन अब वो ऐसा कुछ भी नहीं रहा सर।
2014 में जब यहाँ से धारा 370 हटाई गई थी तो बातें बहुत बड़ी बड़ी की गई थी कि Kashmir में बहुत सारी इंडस्ट्री लग जाएंगी, रोजगार आ जाएंगे, Kashmir बदल जाएगा। 2014 के बाद बदला Kashmir?
2014 के बाद ये बात उन्होंने इसलिए बोली थी क्योंकि उनको पता था जो कश्मीरी नौजवान हैं ये अपना हक छीनते थे लोग सरकार से, किस तरह छीनते थे, आवाज़ उठाते थे, लेकिन वो अपनी अपना वो ले ही लेते थे अपना हक। 2014 के बाद उन्हें 370 को जब हटाया तो पत्थरबाजी जो भी थी वो गलत बात थी, लेकिन वो कोई गैर नहीं कर रहा, वो अपने जॉब के लिए स्ट्राइक करते थे, अपनी खुद के करियर के लिए करते थे। तब से वो बंद किया तो जॉब भी आनी बंद हो गई हमारे लिए, कुछ नहीं हुआ। 370 हटाया तो हमारा एक वैलिड था वो Kashmir के अंदर। Kashmir के हमें ऐसे उन्होंने बोला था यहाँ पे इंडस्ट्रीज़ बनेंगी, फैसिलिटीज़ होंगी, सब चीज़ें सहूलियत मिली, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ सर। सिर्फ हमारा दिल बहलाने के लिए वो बात कही गई थी ये कि ऐसा किया जाएगा, लेकिन ऐसा हुआ कुछ भी नहीं है। हमारा करियर बर्बाद हुआ है 2014 के बाद। दफ़ा 370 हटा के हमें बहुत दिक्कत, बहुत ही मुश्किलातों का सामना करना पड़ता है सर।
ये द, मुझे अभी तक याद है जब 370 हटी थी, सतपाल मलिक यहाँ के गवर्नर थे और मैंने उनका इंटरव्यू भी किया था। वो तो बता रहे थे कि एक दिन पहले ही उनको पता चला। लेकिन 370 के बाद में ये भी बात की गई थी कि हम लोग यहाँ के हर साल इतने नौजवानों को नौकरियाँ देंगे। आ, क्या माना जाए कि नौकरियाँ निकली या बिल्कुल नहीं निकली?
ये ये बात आपकी सही है, लेकिन नौकरियाँ निकली 2014 के बाद। आज गवर्नमेंट ने जेकेपी की भर्ती यहाँ पे Kashmir में लाई, ये यूटी के लिए है, लेकिन उसमें 4000 पोस्ट है। 4000 पोस्ट के बाद जब मैं फॉर्म अप्लाई करने गया तो वहाँ पे साढ़े सात लाख फॉर्म अप्लाई हुआ है। साढ़े सात लाख फॉर्म अप्लाई हुआ है। जब मैंने ये बात देखी वहाँ पे तो इतना दुख हुआ कि साढ़े सात लाख नौजवान बेकार पड़ा है Kashmir के अंदर, जो बिना रोज़गार के जी रहा है। तो मैंने अपना फॉर्म भी अप्लाई नहीं किया। दस साल में इतने लोग बेरोज़गार बैठे हुए हैं, तो जो सात लाख बैठे हैं वो किस स्टेज तक, वो किस हाल में जी रहे हैं। यहाँ पे सौ की बात नहीं हो रही है, यहाँ पे लाखों में बातें हो रही हैं। लाखों के तादाद में नौजवान बेरोज़गार पड़े हैं घरों में।
हाँ, ये मैं देख रहा हूँ दो तीन दिन से मैं जब बात कर रहा हूँ तो बेरोजगारी, और लोगों ने ये भी कहा कि इस बीच में शायद बेरोजगारी एक वजह रही होगी, लेकिन फिर ड्रग्स का काम बहुत बढ़ गया था।
ड्रग्स का काम बढ़ गया। कई नौजवान ऐसे हैं जो ओवर एज हो गए, जिनकी अब एज नहीं रही कि वो सरकारी जॉब कर, कर सकें। जैसे जेकेपी की उन्होंने भर्ती भी लाई, उस पर भी काफ़ी आवाज़ उठाई कि इसमें एज रिलैक्सेशन दे दो हमें, लेकिन उस पर भी कोर्ट से बात गई कि बढ़ाएंगे बढ़ाएंगे, लेकिन उस पर भी कोई फैसला नहीं किया गया। वरना Kashmir के अंदर इतने बेरोज़गार हैं जो ओवर एजेड हैं, जो पढ़ पढ़ के I A S I P S की तैयारी कर कर के उनको जॉब नहीं मिल रही, क्या वो जेकेपी की अपनी पोस्ट नहीं निकाल सकेंगे? वो तो आराम से अपनी पोस्ट निकाल सकेंगे, लेकिन उनको फ़र्क इतना लग रहा है कि वो ओवर एजेड हैं।
तो एज में अगर रिलैक्सेशन उनको मिल जाती तो वो अपना फॉर्म अप्लाई कर सकते, तो उनको भी एक उम्मीद जाग जाती।
ठीक बात।
दस साल के बाद एक उम्मीद जाग जाती कि हमें भी नहीं कुछ मिलने वाला है, तो वो भी अपने आप पे फिर भी से वो पाँव पे खड़ा हो सकते।
ठीक बात है, बिल्कुल सही बात है। एक बात और उन्होंने कहा कि 2014 के बाद से यहाँ पे टूरिस्ट बहुत बढ़ गए हैं। तो क्या आपको लगता है कि 2014 के बाद बढ़े हैं या टूरिस्ट पहले भी इतनी आते थे?
नहीं, टूरिस्ट पहले भी इतने ही आते थे सर। 2014 के बाद टूरिस्ट आते हैं, लेकिन वो हिसाब नहीं रहा अब। जैसे बेरोज़गार हैं हम, टूरिस्ट के पीछे तो बहुत लोग हैं भागते रहते हैं, क्योंकि बेरोज़गारी है सर।
हम्म।
पहले 2014 से पहले भी था, पहले भी टूरिस्ट आते थे सर Kashmir.
ऐसा नहीं है कि 2014 के बाद बहुत बढ़ गए हों, ऐसा कुछ नहीं।
नहीं, ऐसा कुछ नहीं देखने को मिला सर।
राष्ट्रपति शासन लगा यहाँ पे, राज्यपाल तैनात हो गए। उससे पहले एक चुना हुआ मुख्यमंत्री होता था। अभी मैं चार पाँच महीने पहले जब Kashmir आया था तो मेरे संग दो तीन ड्राइवर अलग अलग टैक्सी में, तो उन सबने कॉमन बात कही कि जब सरकार होती थी तो हम अपने विधायक से, मंत्री से शिकायत कर दिया करते थे। गवर्नर रूल लग गया तो हम किससे शिकायत करने जाएं, हम कोई हमारी शिकायत सुनने वाला ही नहीं था।
कोई भी नहीं था, कोई भी नहीं था। दस साल से Kashmir में इलेक्शंस नहीं हुए। असेंबली इलेक्शन आज Kashmir के अंदर दस साल के बाद होने जा रहा है। 2014 में असेंबली इलेक्शन हुआ था, उसके बाद आज 2024 में इलेक्शन होने जा रहा है।
वो भी सुप्रीम कोर्ट ने कहा तो।
वो भी सुप्रीम कोर्ट से, वो भी सईद आगा रूहुल्लाह साहब से काफ़ी उन्होंने दरख्वास्त की है, इसी चीज़ पे आवाज़ उठाई उन्होंने। हमारे मियाँ अल्ताफ़ अल्ताफ़ साहब हैं, नेशनल कॉन्फ्रेंस के लीडर हैं, उन्होंने ये बात उठाई, उनका मुद्दा यही था। तो उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने ये आर्डर लिया कि jammu kashmir के अंदर इलेक्शन किया जाए।
यहाँ पे क्या रुझान लग रहा है आपको? आप नौजवान हैं, इतना समझ रखते हैं, हुकूमत किसकी बनती हुई नज़र आ रही है?
हम हुकूमत वो चाहते हैं जो हम पे इंसाफ करेंगे, चाहे ने, नेशनल कॉन्फ्रेंस हो, पीडीपी हो, भाजपा हो, जो भी हमें वही चाहिए जो हम पे इंसाफ करेगा, जो हमारा हक हमें वापस देगा, दफ़ा 370 हमें वापस दे देगा, आर्टिकल हमें वापस चाहिए सर।
देखिए बीजेपी तो देगी नहीं क्योंकि बीजेपी तो माइनस हो गया।
वो देगी नहीं, वो देगी नहीं।
अब तीन बचे, नेशनल कॉन्फ्रेंस बची, कांग्रेस बची और पीडीपी बची।
हाँ, इन्हीं पे उम्मीद है हमें, इन तीनों पार्टी पे हमें उम्मीद।
इनमें से इनमें से ज़्यादा पार्टी कौन सी आपको अपने करीब लगती है या ज़्यादा भरोसा Kashmir का किन लोगों पे है?
हमें नेशनल कॉन्फ्रेंस पे ज़्यादा भरोसा है, क्योंकि उनके दावे हमसे किए गए हैं कि दफ़ा 370 को वो वापस लाएंगे, वो हमारा हक है, वो हमें वापस दिलाएंगे।
अभी दो दिन पहले शायद अब्दुल्ला साहब ने यहाँ पे शिकारा पे कोई रैली भी निकाली थी ना?
शिकारा में बहुत बड़ी रैली हुई उनकी, माशाअल्लाह बहुत बड़ी रैली हुई, अल्लाह का शुक्र है बहुत बड़ी, जिस हिसाब से हमने रैली देखी है इंशाअल्लाह तो जीत उनकी हमें लगती है।
कित अच्छा। अच्छा, कितनी बड़े कितने शिकारा थे उसमें?
कम से कम 200 शिकारा एबो थे सर।
अच्छा, दो तो शिकारा पूरे इसी लेक में निकाला उन्होंने।
जी सर, पूरे लेक में रैली थी सर उनकी।
लोग कहते हैं कि जम्मू में नहीं जीत पाएगी कांग्रेस और नेशनल कॉन्फ्रेंस, घाटी में जीत लेगी।
ये तो आ, कहने की बातें आती सर, जब आ, हमारे यहाँ से बारामूला से कैंडिडेट इंजीनियर रशीद साहब जब इलेक्शन लड़ने शुरू किया उन्होंने पार्लियामेंट का, तो कैंडिडेट थे वो जेल के अंदर थे, सेंट्रल तिहाड़ जेल के अंदर वो थे। तो उनका लड़का उस टाइम यहाँ पे लड़ रहा था बेचारा, अकेला था, इबरार रशीद।
वो अकेले थे वहाँ पर, उनका वालिद साहब जेल में बंद थे।
हम्म।
तो सबको यही लग रहा था कि इनका ये ऐसे ही घूमना है, इनकी जीत तो होने वाली नहीं है, जो लीडर है तो वो जेल में बंद है, तो इनकी जीत कैसे होने होगी। लेकिन जब इलेक्शन हुआ, उसके बाद जब उसका रिज़ल्ट हुआ, तो जीत उनकी होगी, इंजीनियर रशीद साहब की, जिन्होंने उमर अब्दुल्ला साहब को भी पीछे छोड़ दिया।
बहुत पीछे दिया। एक बड़ा फैक्टर इंजीनियर रशीद भी हैं। लोग कह रहे हैं कि इंजीनियर रशीद की ज़मानत चुनाव से पहले इसलिए कराई गई कि वो मुस्लिम वोटों का बंटवारा कर सकें और नुकसान नेशनल कॉन्फ्रेंस को पहुंचा सकें। ऐसी चर्चा है क्या?
ऐसी चर्चाएं बहुत हैं, लेकिन ये बहकावे के लिए कर रही, भटका रहे हैं लोगों को कि बीच बीच में कहीं कहीं कैंडिडेट्स इनके खड़े हो गए हैं, वो इसलिए कि वोट तोड़ सकें और लोगों को गुमराह कर सकें। लेकिन ऐसे इंजीनियर रशीद साहब पे हमें उम्मीद है वो ऐसा नहीं करेंगे सर, क्योंकि उनकी पहले से आवाज़ थी जो बीजेपी के ख़िलाफ़ थी।
तो
उनको जेल में अगर बंद किया तो बीजेपी की वजह से बंद किया गया है। अगर किसी और की हुकूमत होती वो आज जेल में बंद ना होते।
तो आपको इंजीनियर रशीद में और अब्दुल्ला साहब में दोनों में चुनना पड़ेगा तो किसको आप बेहतर मानेंगे?
हम तो उसी लीडर को चुनेंगे जो जिनको इस बात में एक्सपीरियंस है, जो इस बात को जानते हैं कि हमारा नुकसान किस में है, फ़ायदा किस में है सर।
ये तो दोनों जानते हैं, दोनों ये दोनों तो बताएंगे नहीं है ना।
ये हमारे दिलों की बात है सर, <laughs> इसमें हम नहीं बताएंगे
हाँ, ये बड़ा अच्छी बात है क्योंकि मैं जब भी इंजीनियर रशीद,
क्योंकि ये अलग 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 कंस्टिट्यूएंसी से हैं। हो ऐसा भी हो सकता है इंजीनियर साहब नेशनल सर नेशनल के साथ भी ज्वाइन कर सकते हैं जी, इलेक्शन होने के बाद। ये भी हम कह सकते हैं कि ऐसा कुछ भी चेंजिंग मिलने देखने को मिल सकती है। हम एक बड़े बहुत बड़ी उम्मीद लेके बैठे हैं इस बार इलेक्शन पे।
अच्छा, ये बढ़िया बात है, कोई भी जना इंजीनियर रशीद के खिलाफ भी नहीं बोलता है, हर आदमी कहता है कि इस मामले में नहीं बोलेंगे हम।
नहीं, इस मामले में हम नहीं बोलेंगे क्योंकि वो हमारे एक ऐसा लीडर है, जबकि नेशनल कॉन्फ्रेंस भी नहीं, पीडीपी भी नहीं, अदर पार्टीज़ भी किसी ने भी ये आवाज़ नहीं उठाई तो वो इंजीनियर रशीद साहब ने आवाज़ उठाई है Kashmir के बारे में।
मैंने देखा कि इंजीनियर रशीद बहुत पॉपुलर हैं श्रीनगर में, बहुत ज़्यादा पॉपुलर है।
बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा।
आप नौजवान हैं, आपके मन में पीड़ा है कि यहाँ रोज़गार नहीं मिले और Kashmir को एक तरह से बड़ा बदनाम किया गया और ये कहा गया कि पहले आतंकवादी बहुत होते थे, यहाँ पे आतंक की घटनाएं होती थीं, हमने आतंकवाद ख़त्म कर दिया। लेकिन हम देख रहे हैं कि मोदी जी ने तीसरा कार्यकाल जब संभाला, इन सौ दिनों में बीस से ज़्यादा, पच्चीस, चौबीस, बाईस, तेईस हमारे बहादुर सैनिक शहीद हो गए, आतंकी घटनाएं बढ़ी हैं। सौ दिनों में इक्कीस बाईस सैनिक शहीद हो जाना बहुत बड़ी बात है मुल्क के लिए। आपको क्या लगता है 2014 के बाद आतंकवाद ख़त्म हुआ या बढ़ा?
मैं ये कहना चाहता हूँ, जो आपने पिछले सौ डेढ़ सौ दिनों की बात की, इसमें जो आतंकी का ये चर्चा हुआ, देखिए अगर शहीद हुए तो वो भी हमारे भाई थे, इसमें हमें भी दुख का इजहार करते हैं। लेकिन हमारा ये कहना है कि आज तक ऐसा कुछ नहीं हुआ, तो इलेक्शन के दौरान ये क्यों होता है? ये इनका इलेक्शन ना करवाने का एक ज़रिया होता है कि Kashmir में हम किस तरह इलेक्शन रोकें सर।
आपको लगता है ये सैनिकों की हत्या भी इसलिए हो गई?
सैनिकों की हत्या, अगर ये कह रहे हैं कि भाजपा ये कह रहे हैं कि Kashmir के अंदर हम इलेक्शन करवाते हैं, तो अगर ये हम असेंबली का इलेक्शन कराते हैं वहाँ पे अटैक्स होते हैं, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है सर।
हाँ,
हमें हमारे इतना ही कहना है कि अगर कुछ भी हो हमारा इस बार इलेक्शन कंडक्ट होना चाहिए सर।
चुनाव तो हो ही रहा है, पहला चरण हो गया, हो गया।
हाँ, होना चाहिए बस, अल्लाह का शुक्र है ये होना चाहिए। इसी के ऊपर हमें बहुत बड़ी उम्मीद लेके हम बैठे हुए हैं सर। कई बेरोज़गार नौजवान हैं जिनको इस इलेक्शन पे उम्मीद है कि इस बार हमारा कुछ होगा सर।
जम्मू कश jammu kashmir का पूर्ण राज का दर्जा ख़त्म कर दिया गया, उसको लेके क्या पीड़ा है आप लोगों के लिए?
हमारा दर्जा वो ख़त्म नहीं किया, वो हमें मार डाला गया सीधा। वो हमारा एक बहुत बड़ा दर्जा था जिस पे हमें बहुत एक उम्मीद रहती थी कि जो भी पहले जॉब्स आती थी, वैकेंसीज आती थी, वो जेके को अलग दी जाती थी, लेकिन अब बट ऐसा हो रहा है सर, वो यूटी के लिए दी जा रही है, उसमें हमें कोई उम्मीद नहीं रहती है सर। जेके जेकेपी की पोस्ट निकाली इन्होंने फोर फोर थाउजेंड है शायद सर, हाँ ऐसे ही है, लेकिन उसमें भी यूटी रखी गई है सर, उसमें जेकेपी के है लेकिन कोई उम्मीद लेके बैठा नहीं है।
तो आपको लगता है नई हुकूमत जो बनेगी, चूँकि ये राज्यपाल को ज़्यादा अधिकार रहेगा, जो दिल्ली में हाल है वो हाल यहाँ रहेगा, वो हुकूमत अपने मन से काम कर पाएगी, गवर्नर उसको चलने देंगे?
इंशाल्लाह ये उम्मीद है इस बार।
उम्मीद है इस बार। हम लोग कौन सी जगह पे आ गई है कि गुलफाम लेक, ये कितनी लेक हम लोगों ने जहाँ शुरू किया था वो कौन सी लेक थी?
ये है कि गुलफाम लेक सर। जी सर। वो फ्रंट साइड है सर, हाउस बोट की फ्रंट साइड है, गुलफाम लेक सर।
और ये गुलफाम आ गई। हाँ जी, कितनी लेक हैं इस तरह की आगे?
बहुत लेक हैं सर इसमें।
बहुत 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 शुक्रिया तारिक भाई, बहुत मज़ा आया बात करके।
जी सर।
ये थे तारिक भाई, और तारिक जी ग्रेजुएट हैं, नौकरियां नहीं है Kashmir में, शिकारा चलाते हैं। पूरी रात चलाते हो?
हाँ सर, हमारा काम ही यही है।
पूरी रात शिकारा चलाते हैं। Kashmir में वादे बहुत किए गए, देश के बड़े बड़े टीवी चैनल आपको दिखाते रहे होंगे कि बिल्कुल स्वर्ग बन गया Kashmir 2014 के बाद। हकीकत क्या है मैं लगातार आपको दिखा रहा हूँ। लोगों की पीड़ा है कि Kashmir में ड्रग्स का कारोबार बढ़ गया, Kashmir में नौकरियां नहीं हैं, लोगों के लिए रोज़गार नहीं है, परेशानियां बहुत हैं। कम से कम आप इस नौजवान की बात सुनकर आपको लगा होगा कि Kashmir किन हालात से गुजर रहा है और Kashmir की सही तस्वीर देश के सामने क्यों नहीं दिखाई जा रही। मुझको यकीन है ये बातचीत आपको पसंद आई होगी। अपनी राय से ज़रूर अवगत कराइएगा। डल लेक से योगेश यादव के साथ मैं संजय शर्मा, श्रीनगर।